पूहिमाय यहां बैठे वहां खूहँ एक्चली करना अधीनों है तो अधीर हो उसका सबस में हुआ रखेंज हुआं अल्सेल सबक्राइब कास काफरा उसकतों मैं ü्लै की के सबसे अधर हहां में कि ल्मक्राइब वाहं की person तो I hope आप सब जो अपने घर पर ठीक होंगे जैसे कि भाई अभी जो हैं नहीं बच्चे आ चुके हैं नहीं टेक के बच्चे आने वाले हैं जनवरी के आने वाले हैं सेप्टेमबर के आ चुके हैं ठीक है तो भाई यह वीडियो में इस्पेशली आप लोगों के लिए बना लाइक जो बच्चे सोस्ते में को सेक्यूरिटी में काम करना है मुझे कैसे सेक्यूरिटी का काम बिल सकता है मुझे बताऊ मेरे को मैसेज आते हैं बहुत सारे कि राजवई काम दिलवादो तो भाई इस वीडियो में मैं आपको सारा कुछ एक्स्प्लेइन करूंगा टोट तो यह वीडियो आपके लिए बहुत हैल्फुल होने वाली आप जो यह वीडियो जरूर एंड तक देखना तो मैं इसमें आपको सारो कुछ क्लियर कर दूँगा कि मैं कैसे हायर हुआ आप कैसे हायर हो सकते हो तो वैस अब अब जो है मैं अपने काम पर आया हूं मैं जो अब जैसमें चीवर्श अब आपको कमपने ने काम घो हो भैस अब कृफैए मैं की बचाना तो मैं कैसे हैर हो सकते हैं क्या कुछ तो पहले तो हम आपको जाए तो मैं आपको डिखाये दो मेरा काम पर मैं बाऊम कर रहा हूं तो Nagi मैं यहां बैठ पर ठीक है यह मेरा बैग पर हो है तो एक्चुली में को बस यहां बैटना है और यह कॉंट्रेक्टर काम कर रहे हैं तो उनको बस देखने के लिए उनको एक प्रेजन्स चाहिए होते है सेक्यारिटी की तो मैं यहां बैठा हूँ कुछ नहीं मेरी कॉफी पड़ी हुई है जदो कुछ काम नहीं होता है तो बस इतना ही काम है एक्चुली मेरी अलए अंदे रहो रहा है पूरा है मैं चेक है जो इस वीडियो पांट सटार्ट करते हैं मतलब कि मैं कैसे Hayır हुआ और आप लोग कैसे हाँ तो इस कंपनी में और मतलब की किसी भी कंपनी में आप कैसे हाँ हो सकते हो सेक्योरिटी का अगर आप काम ढूंड रहे हो तो यह काम ज्यादा कुछ नहीं बज यहां बैठना बैठना एक तो इस टाइम पे इवेंट पर गाट्स जादा चाहिए होते हैं तो यह जो मेरी कंपनी है मेरी कंपनी है लाइड इनिवर्सल तो इस कंपनी को एक कॉंट्रैक्ट मिला था सी एनिप प्रोग्राम में पर जू सी एनिप यह जो है कि यहां पर फेस्टिवल जहां पर जूळेव अगरा लगते हैं ट्रॉंटो में तो वहां पर nis मेरी वाली कंपनी को जिसमें मैं हायर हुआ लाइड इनिवर्सल में इसको आप फेका मिला तो इसको ठेका कह सकते हैं basically इ पॉष्ट निकाली थे कि वी आर लुकिंग पॉर गार्ड स्कुरिटी गार्ड तो उस टाइम जो है इनकी हाइरिंग स्टार्ट हुई थी तो इंस्टाग्राम में बेसिकली पोस्ट वगर आ जाती है तो मैंने जब पोस्ट देखी तो मैं भाई गया तो अपना से मतलब सारा क बॉष्ट लेकरी लाइसेंश वगएरा तो इस ट्राइम नहीं वह 265 कमेरे कवी मैंने सीजनल भेस पर इन ओने पिक करें तीक स्एजनल बेस कारें और एंप करने बाद इनों ने का है चार महीन ह Cake क्रेब डो में हैं फटनी कीतने महीन का इन eh लिए है जब तक und ssini यह थब तक के लिए की तब तक लिए तो बट उस टांव क्यासीन था मेर्य मरे समय्ष्टर कंप्लीछ ते समय्ष्टर कंप्लीट होने के बाद जब दूसरा समय क्या स्ट पेमड़ने वाला था उसके बीचत्व कम से कम 15-20 15 दिन का gap होता है at least तो हम उस 15 दिन में फूल टाइम काम कर सकते हैं ठीक है तो उस टाइम जो है mostly जो सारी कंपनी होती है security की उनको full time बच्चे चाहिए जो security के लिए ठीक है तो उस टाइम उन्होंने में से पूछा आपकी eligibility बिताओ तो उस टाइम मैंने कहा मैं full time eligible हूँ तो मैं उस टाइम hire हो गया इस company में ठीक है तो basically आप किसी भी company में अगर hire होना चाहते हो तो first पहली जो चीज है आपको बोलनी पड़ेगी मैं full time available हूँ भली कि आप 20 गंटे वाले हो पर फिर भी आपको जो है full time बोलना पड़ेगा कि हाँ भाई मैं full time काम कर सकता हूँ ठीक है मेरी बात आप पहले जिहां से सुनो एक चीज नोट कर ली कि पहले तो हमें बोलना है उनको कि मैं full time काम कर सकता हूँ आपके लिए ठीक है तो वो पूछेंगे आप से availability बताओ आप कब से कब तक कर सकते हो रात को दिन को मतलब जो भी आप उस time काओ कि मैं बाई कभी भी किसी भी time आपके लिए काम कर सकता हूँ यूगि उस time जो आपकी बातचीत है वो आपकी और recruiter की बातचीत होगी है ठीक है उस time आपके लिए recruiter important है और recruiter के लिए आप important तो उसके लिए आप important हो ठीक है उस time आपको उस से मतलब होना चाहिए उसको आप से मतलब होना चाहिए ठीक है तो उस time आपको बोलना है कि मैं full time eligible हूँ काम करने लिए किसी भी time किसी भी वाक्त horsepower अके उसके बाद वो आपसे पूछेंगे कि आपका experience है security में या नहीं तो अगर आप समझ लो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ आप समझ लो कि अभी आयो चार महीने पहले जैसे September इंटेग वाले बच्चे है तो वो बोलेंगे कि बही में को तो आयो है तो मैं security का experience कैसे डाल दो ठीक है तो पर आप जो है अपना एक साल का या छे महीने का experience डाल दो ठीक है आप से वो लोग study permit आपका check नहीं करेंगे कि आपकी study कब से start हुई या आप क्या है क्या है ऐसा कुछ नहीं वो बस आपका resume चेक करते हैं कुछ पीछे से verify नहीं करते हैं ठीक है तो अगर आप अभी आयो September इंटेक वाले दो-तीम महीने हों आयो आके ठीक है और आप छे महीने या साल भर का experience डालो आप बोल दो कि मेरी study इस time से start होगी ती एक साल पहले से एक साल पहले का मैं Canada में हूँ ठीक है ऐसा जो है एक experience डाल दो ठीक है यह दूसरी चीज हो कि भाई देखो अगर काम चाहिए तो थोड़ा जूट भी बोलना पड़ेगा ठीक है मैं यह नहीं कहारा कि भाई सब को जूट बोलो पर जैसे आपको मालूम है कि Canada में jobs की requirement कम है ठीक है और बहुत सारे consequences हैं like बच्चों काम नहीं मिल रहा है यह वो तो जिस तरीके से higher हो सकते हैं मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ ठीक है भगवान कले सबको काम मिल जे ठीक है तो आप यह चीज बताओ experience डालो साल भर का 6 महीने का यह कुछ किसी भी company का experience डाल दो और जिस चीज का आपने experience डाला हुआ है उस experience के आपको knowledge होनी चाहिए आप YouTube पर वीडियो देखो या आपका कोई दोस्त है जो उस position पर काम कर रहा है उससे उसके बारे में पूछो यह चीज होगी ठीक है उसके बाद आपसे उन्हों ने आपका experience के बारे में बात कर ली आपका license है license दिखाना है आपको ठीक है और अगली जो चीज अब कुछ certifications होती है जिनको उसकी requirement होती है जैसे कभी कभी क्या होता है जो security होती है वो ऐसी जगा security करती है जहां पर wine दारू अगरे चलती है तो उस time जो है guard को smart serve की जरूरत होती है ठीक है तो आप mostly किसी भी company में जाओगे hire होने के लिए security में तो वो सबसे boost है मतलब मैंने 80-90% ऐसी company देखी हुई है सारी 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 company है बल्कि मैं आपको refer करूँगा आप बनाओ smart serve का certificate जरूर पनाओ ठीक है वो मांगते है उस time ठीक है तो smart serve का certificate बनाओ और अगर आपके पास उस time smart serve का certificate नहीं है हाई रोड़े के time पे तो आप उनको बोल दो हाँ मेरे बाद smart serve है मैं आपको कल send कर दूँ ठीक है क्योंकि smart serve certificate को बनने में जादा time नहीं लगता उसका एक से दो घंटे का course होता है आप चाहिए स्किप करके सार आगे लाइसन हो अगरे कंप्लीट कर लो और उसका जो में टेस्ट है दो टैम्ट होते हैं दो टैम्ट में से आपको पता नहीं कितने परसंट से उपर लेने होते है smart serve का certificate जो है फिर दो घंटे में आ जाता है आपक इन सारे certificate के link जो है description में दे दूगा smart serve जो है actually 45 डॉलर का है कुछ यह paid है ठीक है certificate और आगे आपको बहुत काम आएगा ठीक है बली सिर्फ security में नहीं मांकि और भी कहीं मतलब अगर आपको ऐसी normally wine rack वगेरा LCBO वगेरा में लगना है तो यह certificate मांगते ही मांगते ही ठीक है तो भी मैं certificate के नाम बोल रहा हूं इस सारे certificate जो है जब आप security company में higher होने जाओगे तब उस नहीं मांगते हैं तो मैं आपको इसलिए कौँगा कि आप अभी सारी कुछ जो चीजें तियार करके रख लो ठीक है और जो दूसरा certificate है वो है AODA करके certificate है कि अबता मैं गल्त बोल रहा ह पर नहीं उसका जो नाम है वो मैं नीचे यहां लिख रहा हूँगा वो certificate है और दूसरा अगला certificate है वो world health करके कुछ certificate है उसका भी नाम नीचे जो आ रहा हूँआ होगा और जितने भी मैं certificate के नाम बोल रहा हूँ इनके जो नाम है मतलब इनके जो link है मैं यहां description में provide कर दू यह जो दो certificate के जो लाच में मैंने जो नाम लिये हैं यह free of cost है इसके कोई charges नहीं है और यह total तीन certificate ऐसे हैं जो हर security company में मांगते हैं ठीक है और अगर आपको अपना level increase करना है ठीक है जिनको मतलब जिनको ज्यादा लगता है कि मैंने हाँ और आगे तक मतलब सब कोई आगे तक जाना है पर starting जो है आप ऐसा normal ऐसा security guard से करो आपको एक बार experience हो जाए सारे मतलब क्या काम होता है कैसा क्या होता है क्या प्रोसीजर होता है tactical guard क्या होता है सारा कुछ आपको मालम चल जब इस फिल्ड में आके तब मैं आपको प्रैफर करूंगा आप यूजर फोर्स बनाओं तो उस्टेम मेरे से फिर इसाय certificate डॉक्यमेंटेशन की तो मैं हायर हो गया as a contractual base contractual base मैं हायर हो गया तो उस्टेम C&E जो प्रोग्राम हो रहा था उसके लिए हमें शिफ्टे मिलती सारा कुछ ठीक है इवेंट वगेरा खतम होगे सब कुछ उसके बाद मैंने जो है scheduler और recruiter को दोनों को mail करा कि मैं full time eligible हूं मैं आपके लिए काम कर सकता हूं ठीक है यह वो तो उन्होंने फिर मुझे जो है contractual to permanent रख लिया ठीक है तो मैंने message करा तो मैं कहा करता हूं अब मैं इनका app होता है इनका एक company का खुद का app होता है उसमें इनके जो है shift आती रहती है ठीक है तो मैं अपने हिसाब से 20 hours per week shift उठा लेता हूं that's it मैं अपना काम कर लेता हूं खतम हो जाता है फिर जो है हमारा जो मतलब है वो scheduler से है ना कि recruiter से recruiter को हम नहीं जानता है ठीक है हमें जानता है scheduler और वो scheduler हमें जानता है ठीक है हमारी बीच में अब हमारी बीच की बात है तो अब हम दोनों decide करेंगे कि मैं को कितने घंटे काम करना और मैं कितने घंटे करना चाहता हूं स्केडूलर आपको कमपणी से नहीं निकाल सकता तो आप जो है फिसtha करें कि मैं को 20 गंटे काम करना में कोई गंटे काम करना है तो अब बात करते हैं कि कौन कौन से कमपणी है जिसमें आप हायर हो सकते हो ठीक है एक तो मैं अपनी कंपनी का नाम लूँगा अलाइड उनिवर्सल ठीक है इसमें जाओ इसका जो एक ओफिस है वो पेप स्टेशन पर है और कुछ ओफिस जो है इनके साथ मिशी सागा में भी है तो आप एक बार विजिट करो आप बोलो उनको मैं फुल्टेम स्क्र Oregon डिर करने पर आप सिक्योरिटी अने की सोच रहे है वन है दो प्रिके और क्रैक्न पर्रस ट्रेक्वाइजف के लिए बहुत आप तो इन के लिए अच्छा औरिगा अब बात करते हैं अप्ध्र नहीं आरो आपको स्क्रूर्टी की MR बनवाना है तो आप मेरा एक भाई है बल्ली भाई वो आपको help कर देंगे security license बिनवाने में सारा कुछ की आप मेरा नाम लो मेरा reference दो उनको मैं उनका भी इंस्टाग्राम handle का जो link है वो description में डाल दोगा आप उनको message कर सकते हो पूछ सकते हो कुछ भी अगर आपको कोई भी doubt है तो वो आपकी पूसते हैं क्या करना है आपको that's it और अगर आपको इस वीडियो अच्छी लगी हो कुछ भी मतलब information बेश लगी हो कि मैंने आपकी मदद करिया और कुछ हायर हुआ है तो भाई मुझे जरूर बताना thank you for watching this video I hope you guys like आपकी